Welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। सड़सठवीं BPSC PT और Cdpo Pt के जितने कैंडिडेट हैं उनके लिए इस वीडियो में मैं बीपीएससी द्वारा 60 से बासठवीं से लेकर के छियासठवीं तक जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं पीटी के, उसमें BiharSpecial जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका समरी और साथ ही साथ आपके हूबहू प्रीवियस क्वेश्चंस को यहाँ पे लेकर आया हूँ। टोटल एक सौ अड़सठ प्रश्नों का ये संग्रह है जो कि BiharSpecial क्वेश्चंस का यहाँ पे संग्रह दिया जा रहा है। ये क्वेश्चंस आपको आगामी बीपीएससी के जितने भी पीटी एग्जामिनेशन होने वाले हैं उन सब में बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा, रामबाण रहेगा। इन क्वेश्चंस को देखने के बाद हो सकता है कि एक दो क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट आगामी एग्जामिनेशन में पूछ दें या फिर उसके जो डाटा है वो आपको बहुत ही हेल्पफुल होंगे। साथ साथ आपको ये आइडिया हो जाएगा कि BiharSpecial आपको कहाँ पढ़ना है, कितना पढ़ना है। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आपको बीपीएससी के जितने कैंडिडेट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जरा समरी देख लेते हैं कि किस में कितना क्वेश्चंस पूछा गया है, क्योंकि BiharSpecial जो बीपीएससी का है वो एक बहुत ही बैकबोन है और इसको मतलब यदि आप अच्छे से कर लेते हैं तो आपके सफलता के चांसेस काफ़ी प्रबल हो जाते हैं। सबसे पहले देख लीजिए, हम लोग देखने वाले हैं कि वेरियस बीपीएससी एग्जामिनेशन में BiharSpecial कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हालांकि इस पर मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया था, उसको भी आप जाकर देख सकते हैं। उसमें मैंने सब्जेक्ट वाइज भी, फिर मतलब एक तो BiharSpecial हो गया, फिर उसका सब्जेक्ट वाइज भी कर दिया है। तो सबसे पहले देख लीजिए, साठ से बासठ में आपको टोटल छब्बीस क्वेश्चन पूछे गए थे, तिरसठवीं में चौबीस, चौंसठवीं में आपको इक्कीस प्लस चार किया गया, टोटल पच्चीस क्वेश्चंस थे। अब चार क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस थे जो क्वेश्चंस आपको कुछ ऐसे इतिहास के क्वेश्चंस होते हैं जिसको आप बिहार में भी कंसीडर कर सकते हैं और आपको जनरल हिस्ट्री में भी कर सकते हैं, तो इसलिए यहाँ पे इक्कीस प्लस चार, लेकिन आपको टोटल पच्चीस वहाँ पर भी थे। यहाँ पर आपको इक्कीस ही देखने को मिलेंगे। पैंसठवीं में आपको छब्बीस क्वेश्चंस पूछे गए थे। पैंसठवीं का भी री एग्जामिनेशन हुआ था, वहाँ पर आपको पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए थे। ये मैं BiharSpecial की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। और भी मतलब कि जब अगले अगले सब्जेक्ट की बात होगी तो वहाँ पे डिटेल से उन सब्जेक्ट पर भी हम बात करेंगे। फिलहाल मैं बिहार की ही बात कर रहा हूँ। यदि आप पच्चीस में से छब्बीस में से इक्कीस बीस तक कर लेते हैं तो समझ लीजिए आपका गारंटी जो है सफलता आपको मिल जाती है वहाँ पे। उसके बाद छियासठवीं में देख लीजिए पच्चीस क्वेश्चन पूछा गया था BiharSpecial से, ठीक है ना। छियासठवीं का री एग्जामिनेशन वहाँ पर था तो वहाँ पर भी इक्कीस प्लस चार, वो चार आपको यहाँ पे स्टार इसलिए किया गया है कि कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो दोनों में काउंट होते हैं। टोटल आपको एक सौ अड़सठ प्रश्न पूछे गए थे, तो ये आपका समरी हो गया। तो आपने देखा कि एवरेज आपको बाईस से लेकर के पच्चीस के बीच में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बीपीएससी के एग्जामिनेशन में BiharSpecial, और उसमें से यदि आप मतलब कि चौबीस पच्चीस में से आप यदि अठारह बीस उन्नीस करते हैं, इक्कीस करते हैं, तो समझ लीजिए आपको कितना ज़्यादा आपकी जो है सफलता का चांसेस है बढ़ जाता है। आइए अब एक एक करके हम लोग पूरे क्वेश्चंस को देख लेते हैं, और वीडियो थोड़ा सा हो सकता है कि लंबा बने, लेकिन एक वीडियो में आपका पूरा का पूरा संकलन हो जाएगा, ठीक है ना। तो वीडियो में हमारे साथ शुरू से अंत तक जरूर बने रहेंगे। सबसे पहला ये देख लीजिए हमारा BiharSpecial जो है छियासठवीं बीपीएससी का क्वेश्चन है, उसको हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न था कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे। आपको पता है कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, तो श्री कृष्ण सिंह थे। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, इसमें कहीं से भी कोई शक शुबा नहीं है, ठीक है ना। और मतलब कि यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये हुआ था स्टूडेंट के बीच में कि वो मतलब कि मोहम्मद यूनुस जो थे, तो मोहम्मद यूनुस जो थे वो प्रधानमंत्री के रूप में उसमें जो थे वो कार्यवाहक प्रधानमंत्री प्रथम थे, ठीक है ना। लेकिन मुख्यमंत्री की जहाँ तक बात की जाएगा तो ये श्री श्री कृष्ण सिंह ही होंगे, ठीक है ना। तो वहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन था, लेकिन जिन्होंने भी श्री कृष्ण सिंह को माना था वो निकल गए थे। मोहम्मद यूनुस वाला भी क्वेश्चन आपको आगे मिलेंगे, तो वीडियो में बने रहें। दूसरा था, बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ रखा गया था? पटना, गया, मुजफ्फरपुर या दरभंगा? आपको पता है कि जो प्रथम अधिवेशन रखा गया था वो था आपको अट्ठाईसवां कांग्रेस का अधिवेशन था जो कि पटना में था, ठीक है ना। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा 1912 में। और फिर 1922 में जो था वो अड़तीसवां था, वो गया में हुआ था। तो पटना का जो अधिवेशन हुआ था उसमें आर एन माधोलकर थे और गया वाले में थे सी आर दास थे, ठीक है। तीन देख लीजिए, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? ये सब के सब आपको छियासठवीं के क्वेश्चन है। इसमें लोकमान्य और लोक नायक में आपको फंस रहे थे स्टूडेंट, तो लोक आ, मतलब कि नायक जयप्रकाश नारायण, आपको इसका अंतर्राष्ट्रीय अड्डा भी है पटना में, और लोकमान्य किनको बोला गया था तो बाल गंगाधर तिलक को बोला गया था, ठीक है ना। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। प्रश्न संख्या चार, बिहार की स्थापना कब की गई थी? देख लीजिए आपके पास चार ऑप्शंस थे और एक ई ऑप्शन था। तो ऑब्वियसली आपको पता है कि 1912 में बिहार जो है बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होकर बना था, तो ये 1912 इसका सही हो जाता है आंसर। पाँच में देख लीजिए, बिहार में तीन कटिया पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमा, मतलब अमानत रखा जाता था, रिजर्व रखा जाता था? एक बटा दस, एक बटा तीन, तीन बटा बीस, तीन बटा पच्चीस, या इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तीन कटिया, अब देखिए बिहार में जो पद्धति है उसमें क्या बीस कट्ठा को एक बीघा बोला जाता है, ठीक है ना। तो तीन कटिया क्या था कि आपको तीन भाग, मतलब एक कट्ठा, सॉरी एक बीघा का तीन भाग जो है आपको तीन चौथाई भाग आपको रखना, एक चौथाई भाग आपको रखना होता था। तो तीन कट्ठा का आपको यानी कि बीस बट्टा तीन हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है ना। उन्नीस सौ सत्रह का जो चंपारण सत्याग्रह था इसी के विरोध में था किसानों का। छः, रामविलास पासवान ने अपना राजनीतिक सफर किस राजनीतिक दल से प्रारंभ किया था? अब ये देख लीजिए बिहार का करंट के अंतर्गत आ जाएगा। ये जितने मैं बिहार की बता रहा हूँ, यहाँ इसमें बिहार का भूगोल भी है, बिहार का करंट भी है, अर्थव्यवस्था भी है, सब कुछ यहाँ पे इंक्लूड करके यहाँ पे दिया जा रहा है। तो रामविलास पासवान ने अपने राजनीतिक सफर किस पार्टी से शुरुआत किया था? जनता पार्टी, भारतीय लोकदल, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, डी प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, या इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी। जिस समय रामविलास पासवान की निधन हुई थी आठ अक्टूबर दो हज़ार बीस को, ठीक है ना। तो उस समय पेपर में काफ़ी ये सब चीज़ निकला था, तो उसी में चूंकि उस सब का करंट था तो ये यहाँ पे आ दिया आ गया था कि संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी का वहाँ पे जिक्र आया था। अब देख लीजिए अगला प्रश्न ये था कि बिहार के राजनीतिक श्री रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा से निर्वाचित हुए थे? दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं। ये भी 2020 में करंट था, सितंबर महीना में इनकी मृत्यु हुई थी। तो मैं यही बार बार बोलता हूँ सारे स्टूडेंट से कि अपने मतलब आँख को और मतलब कि कान को खुला रखें, जो भी चीज़ इवेंट होता है उसको याद रखें, तो ऐसे आपको बहुत आसान हो जाएगा BiharSpecial करना, ठीक है ना। तो ये जो थे ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य थे, उन्नीस सौ छियानवे में ये बने थे सांसद, तो इनकी भी मृत्यु हुई थी। मतलब जो भी महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं उनसे संबंधित घटनाचक्र आपको यहाँ पे पूछ दिया गया था छियासठवीं में बिहार से स्पेशल। आठवां था कि चंपारण में इंडिगो के किसानों, इंडिगो मतलब कि नील खेती की दशा की और गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, आचार्य कृपलानी या राजकुमार शुक्ल, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी राजकुमार शुक्ल। ये 1916 के जो आ, मतलब लखनऊ अधिवेशन थे वहाँ पे गए थे और गांधी जी से आग्रह किए थे कि आप आइए और बिहार में जो मतलब कि वहाँ पर चंपारण में जो मजदूरों की हालत है उस पर काम कीजिए, तो गांधी जी आए थे, ठीक है ना। अब ये जो एक प्रश्न है, अब इसी को तोड़ मरोड़ के मतलब कि उसका स्वरूप बदल करके आप देखिएगा कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है। मैं साठ से बासठवीं से इसीलिए उठाया हूँ क्योंकि साठ से बासठवीं के बाद ही सिलेबस चेंज हुआ था, ई वाला ऑप्शन आया था और सिलेबस भी चेंज हुआ था, तो उसको इसीलिए मैं यहाँ पे साठ से बासठवीं से लेकर के छियासठवीं तक के सारे प्रश्नों को यहाँ पे दिखाया हूँ। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नौ, प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, चंपा, अंग, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र थी, लेकिन प्रथम की पूछ रही है तो प्रथम हो जाएगा आपको राजगिरी, ठीक है ना। तो राजगिरी यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। उदयन ने राजगीर से फिर पटना में अपना राजधानी को स्थानांतरण किया था। तो देख लीजिए प्राचीन बिहार से भी आपको सवाल यहाँ पे आ रहे हैं। तो मतलब इस वीडियो में आप अंत तक बढ़े, बने रहिए, एक सौ अड़सठवें क्वेश्चन तक पहुँचते पहुँचते आपको बहुत सारे फैक्ट ऐसे ही याद हो जाएंगे, ठीक है ना। और आपका जो फिर खुद से पढ़ने जाएंगे तो वो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। दसवां प्रश्न बोल रहा है कि स्वामी सहजानंद ने निम्न में से किससे संबंधित है? बिहार में जनजातीय आंदोलन, मजदूर आंदोलन, बिहार में किसान आंदोलन, बिहार में जातीय आंदोलन, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। सहजानंद सरस्वती का नाम आप लोगों ने सुना होगा कि वो किसान आंदोलन से उनका संबंध था, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, देख लीजिए जहाँ पे किसान आंदोलन वाला हो जाएगा तो बिहार में आपको किसान आंदोलन ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। ग्यारह, निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था? ध्यान से इसको पढ़िए, बहुत ही आसान सवाल है, बस थोड़ा सा ध्यान लगाना है। बोल रहा है कि प्रथम आंदोलन सत्याग्रह गांधी जी का मतलब कि भारत में, जहां पर उन्होंने प्रथम बार सविनय अवज्ञा किया था, चंपारण, खेरा, अहमदाबाद, रौलट एक्ट, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो चंपारण हो जाएगा। चंपारण में जब ये पहुंच रहे थे, मुजफ्फरपुर के वाया रास्ता पहुंच रहे थे, तो वहाँ के जो अंग्रेज शासक थे, मतलब कि जो अधिकारी थे, उन्होंने इनको मना किया था, लेकिन उन्होंने शांतिपूर्ण ढंग से प्रथम बार वहीं पर अवज्ञा किया था और वहाँ पर धरना पर बैठ गए थे। तो यही, यहीं से उन्होंने प्रथम जो है अब सविनय अवज्ञा किया था, ठीक है ना। बाद में तो उनका उन्नीस सौ इकतीस में तो सविनय अवज्ञा आंदोलन भी हुआ था। और प्रथम बार भूख आंदोलन कहाँ किया था, तो अहमदाबाद के आ, मिल मजदूरों के सपोर्ट में उन्होंने किया था। तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है, ठीक है। बारह, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? नाना साहब, तात्या टोपे, कुंवर सिंह या मौलाना मौलवी अहमदुल्ला। तो बिहार की जब भी बात होगी लीडर के अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के, तो वहाँ पे कुंवर सिंह आ जाएंगे, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। तात्या टोपे और नाना साहब, इन दोनों ने, नाना साहब ने कानपुर में लीड किया था और तात्या टोपे ने कानपुर में उनकी मदद की थी अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में। और मौलवी अहमदुल्ला जो है फैजाबाद में लीड किए थे, जिसको अभी हम लोग अयोध्या के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको बिहार के साथ साथ जो नेशनल जो मॉडर्न हिस्ट्री है, जो राष्ट्रीय मॉडर्न हिस्ट्री है, वहाँ पर भी आपको काम आएंगे।
तेरह, जनजाति और जिले के नाम जोड़ों में से कौन सा सही नहीं है? संथाल बांका, मुंडा जमुई, उरांव सुपौल, खरवार भागलपुर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो यहाँ पे देख लीजिए ए, सी और डी सही है, लेकिन जमुई मुंडा जो है ना, जमुई के साथ साथ आपको कुछ हिस्सा कटिहार में ही पड़ता है। तो बीपीएससी का जो भी आंसर आया था उसमें आंसर बी था, ठीक है ना। तो मुंडा जो है जमुई के साथ साथ आपको कटिहार वगैरह में पड़ता है, तो इसका ऑप्शन बी था। और ये जो भी मैं आपको ऑप्शन बता रहा हूँ, आंसर बता रहा हूँ, ये बीपीएससी का जो ऑफिशियल आंसर की प्रत्येक साल आया था उसके आधार पर बता रहा हूँ, तो ये भी आपको महत्वपूर्ण है। आप एक आ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आएंगे जहां पे आप देखिएगा कि उसका एग्जैक्ट आंसर कुछ और होना चाहिए था, लेकिन बीपीएससी का आंसर कुछ और है, ठीक है ना। तो आपको बीपीएससी के एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो बीपीएससी ने प्रीवियस ईयर जो आंसर दिया है उसी को याद करके जाना है, ये बात हमेशा आप ध्यान रखिएगा। ये मैं आपके लिए पॉजिटिव चीज़ बता रहा हूँ। यदि बीपीएससी बोल देगी कि ये सूरज पश्चिम में पूरब में पश्चिम में उग रहा है, तो आपको मानना पड़ेगा कि सूरज पश्चिम में ही उगता है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आगे कुछ क्वेश्चन आने वाला है, उसको आप लोग देखिएगा, ठीक है। और हाईकोर्ट भी फिर उसी को मान्यता दे देती है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चौदह, बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? सात दशमलव दो सात, छः दशमलव आठ सात, तीन दशमलव दो एक या बारह दशमलव सात सात। ये भारत वन रिपोर्ट जो 2019 आया था उसमें बिहार सेक्शन को आप उठाइएगा तो वहाँ पे था सात दशमलव सात छः परसेंट था, ठीक है ना। तो इस आधार पर इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ई हो जाएगा। पंद्रह बोल रहा है कि निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो राष्ट्रीय उद्यान जो है आपको पश्चिम चंपारण है, पता है ना पश्चिम चंपारण में कौन है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, तो वही एकमात्र है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। सोलह देख लीजिए, बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली नदी है? बागमती, कमला। क्या बोल रहा है? बिहार के, बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से आ, में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है? तो आप बिहार का एक मोटा सा रफ डाटा इस तरह से याद रखिएगा, नक्शा, ठीक है ना, कुछ इस तरह से नक्शा याद रखिएगा, ऐसे ऐसे प्रवाह, या ठीक है ना, ये है। अब जो गंगा जो है, गंगा जो है इसके ठीक बीचों बीच ऐसे निकलती है, ठीक है ना। और ये जितनी भी नदियां हैं, बागमती, कोसी, कमला, गंडक, ये सब हिमालयी नदियां हैं जो ऊपर से निकल के आती हैं, तो ये उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रहे हैं। और यहाँ पे सवाल पूछ रहा है कि बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों से कौन उत्तर की ओर प्रवाहित हो रहा है, यानी कि दक्षिण से जाएगा तभी तो उत्तर की ओर प्रवाहित होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा ई, इनमें से कोई नदी नहीं है, क्योंकि ये सब के सब नदी आपको जो है आ, मतलब कि आ, उत्तर से उतर के दक्षिण की ओर प्रभावित हो रहे हैं, दक्षिण से लेकर उत्तर नहीं जा रहे हैं, इसलिए इसका सारा का सारा ऑप्शन ई हो जाएगा, ठीक है ना। यदि कोई नदी आपको झारखंड की ओर से आती है तब जाकर के यहाँ के पर ये ऑप्शन इसमें कुछ से कोई होता, लेकिन ये सारे के सारे नदी आपको पहाड़ से उतर के आते हैं, हिमालय से उतर के आते हैं, उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन ई था। सत्रह, बिहार के निम्न जिलों में से किस जिले में पिडमैन स्वेप्स मिट्टी पाई जाती है? मधुबनी, भागलपुर, पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, इनमें से कोई एक से अधिक। इसका सही उत्तर था आपको पश्चिम चंपारण। पश्चिम चंपारण में थोड़ी दलदली टाइप की ये भूमि होती है, पिटमैन स्वेप्स, धान की खेती के लिए बहुत ही ये उपयुक्त मानी जाती है। अठारह, बिहार के निम्न प्रशासकीय विभागीय जोड़ों में से किस जोड़ों में गंगा नदी नहीं बहती है? दरभंगा, मुंगेर, पूर्णिया, भागलपुर, तिरहुत, सारण, कोसी, मगध, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो देख लीजिए, दरभंगा में भी बहती है, मुंगेर में भी बहती है गंगा नदी, पूर्णिया भागलपुर में भी बहती है आपको, तिरहुत और सारण दोनों में बहती है, लेकिन कोसी में और मगध में देख लीजिए, कोसी में तो आपको गंगा बह जाएगा, लेकिन मगध वाले क्षेत्र में आपको गंगा का कोई भी नामो निशान नहीं है। तो हाल ही में <clears throat> जो राज्य सरकार है जो है गंगा की पानी को पहुंचाने के लिए काम भी कर रही है, नालंदा और मतलब कि गया वगैरह क्षेत्रों में, तो उस पर काम भी कर रही है, ठीक है ना, नहर बनाकर कृत्रिम तरीके से। तो इसका ऑप्शन जो सही था वो डी था, ठीक है। उन्नीस, वर्ष सोलह सौ बत्तीस में बिहार के पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? British East India Company, Dutch East India Company, पुर्तगाल या फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा option B, Dutch East India Company. और ये सवाल ठीक इससे पहले वाले पैंसठवीं एग्जामिनेशन में भी पूछा गया था, बस थोड़ा सा उसको ब्लर दिया गया था। तो कुछ क्वेश्चंस आपके रिपीट हो जाते हैं, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप एक सौ अड़सठ क्वेश्चंस को देखिए, निश्चित रूप से आपको चार पांच क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आप आराम से बनाएंगे, एकदम एक बार देखने के साथ ही बना देंगे एग्जामिनेशन हॉल में। बीस, बिहार सरकार ने अगस्त 2018 में एक नई योजना सतत जीविकोपार्जन योजना की शुरुआत की थी। इस योजना का उद्देश्य क्या है? युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देना, ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय निकायों के माध्यम से रोजगार प्रदान करना, अत्यधिक गरीब परिवारों को सतत आय का सृजन करने वाली परिसंपत्ति प्रदान करना, या युवाओं में दक्षता की वृद्धि के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान करना। उपयुक्त कोई नहीं से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। देखिए, ये जीविकोपार्जन जो किया गया था, शुरुआत किया गया था, वैसे लोगों के लिए किया गया था जो सब शराबबंदी में लिप्त थे। शराबबंदी हुआ तो उनके आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए किया गया था, तो उन्हीं के लिए बेसिकली ये किया गया था, ठीक है ना। तो इसका उत्तर ई हो जाएगा और ये बीपीएससी के ऑफिशियल आंसर के आधार पर है। इक्कीस, बिहार सरकार के सात निश्चय में से कौन से सम्मिलित नहीं है? ये सात निश्चय वन की ही बात की जा रही है। अब तो सात निश्चय टू भी आ गया है, तो आपको सात निश्चय वन और सात निश्चय टू को बहुत अच्छे से देख लेना है। महिला रोजगार, बिल्कुल महिला रोजगार तो वहाँ पर था ही कि आ, मतलब कि महिलाओं को पैंतीस परसेंट का आरक्षण दिया गया था। साफ पीने का पानी का था, नल जल वाला, उसी से शुरुआत हुआ था। सभी परिवारों को बिजली का आपूर्ति ये भी था, लेकिन बाल कल्याण नहीं था, तो इसलिए इसका उत्तर डी हो जाएगा। बाईस बोल रहा है कि बिहार के प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद स्थिर कीमत पर देश की तुलना में कम है, वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में यह क्या था? अब ये सारे क्वेश्चंस आपको कहाँ से बनेंगे? तो आर्थिक समीक्षा से और बजट से। और देखिएगा इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी हैं, तो आर्थिक समीक्षा और बजट को आपको अच्छे से पढ़ के जाना होगा, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर था वो था ऑप्शन डी था, राष्ट्रीय औसत से तैंतीस परसेंट कम। अब ये डाटा जब तक आप उसको अच्छे से नहीं पढ़िएगा आर्थिक समीक्षा को, तब तक आप नहीं बना पाइएगा। तेईस, भारत के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधानसभा 2020 आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जारी किया, यानी कि नोटिफिकेशन कब जारी किया था? तो ये भी उस समय का करंट का क्वेश्चन था। तो ये जारी किया गया था 25 सितंबर 2020 को जारी किया गया था, ठीक है ना, विधानसभा चुनाव का नोटिफिकेशन। चौबीस बोल रहा है कि बिहार सरकार ने एक अप्रैल 2019 को सार्वजनिक वित्तीय प्रणाली यानी कि सीएफएमएस शुरू की है। यह प्रणाली है राज्य में समस्त वित्तीय कार्य प्रणालियों को ऑनलाइन तथा कागजी रहित बनाना, बैंक की एनपीए की समस्या को हल करना, राज्य परियोजनाओं को प्रभावी क्रियान्वयन सुनिश्चित करना और स्थानीय निकायों सहित राज्य सरकार के वित्त को प्रबंधन करना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। ई यानी कि एक से अधिक ऑप्शन, चूंकि ई में दो ऑप्शन है, कोई नहीं और एक से अधिक, तो यहाँ पे दो ऑप्शंस बन रहे हैं, यानी कि सब राज्य के सारे कार्य कार्यालयों को आ, मतलब कि ऑनलाइन करना और कागज लेस करना, पेपरलेस करना, और डी भी बन रहा है, स्थानीय निकाय सहित राज्य के सभी निकायों को वित्त प्रबंधन करना, ठीक है। चौबीस, अंतिमा क्वेश्चन देखिए, यानी कि छियासठवीं का जो है BiharSpecial जो पच्चीसवां क्वेश्चन था, अंतिमा क्वेश्चन वो देख लीजिए। भारत सरकार ने दो जनवरी 2020 को बिहार राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया, यह पुरस्कार दिया गया था मक्का गेहूं उत्पादन के लिए, खाद्य उत्पादन के लिए, चावल के लिए, तिलहनों के उत्पादन के लिए। तो मक्का और गेहूं उत्पादन के लिए दिया गया था, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये पच्चीस प्रश्न थे और इसमें से यदि आपने बीस प्रश्न भी किया होगा, इक्कीस प्रश्न भी किया होगा तो निश्चित रूप से आपकी सफलता हो गए होंगे कट ऑफ जाने के बाद भी हाई। अब आ जाती हैं छियासठवीं का री एग्जामिनेशन। आपको पता है कि औरंगाबाद के एक सेंटर पर एग्जामिनेशन कैंसिल हुआ था, फिर उसका री एग्जामिनेशन हुआ था। तो री एग्जामिनेशन के कारण जो उसमें जो पूछा गया था क्वेश्चन उसको हम लोग जरा देख लेते हैं BiharSpecial, ठीक है। बिहार का कौन सा शहर पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है? हम लोग फटाफट कर रहे हैं क्योंकि टाइम कम है, बहुत सारे क्वेश्चंस को करना है। आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। गया, भागलपुर, बोध गया या फिर पटना। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। चूंकि राजगिरी जो है वही पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है बिहार का एकमात्र प्रदेश, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन ई हो जाएगा राजगिरी। दो बोल रहा है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस राज्य के थे? तो इसमें कहीं से कोई दिक्कत ही नहीं था, इसका तो ऑप्शन देखकर ही आप बिहार मार दीजिएगा, बिहार के थे प्रथम राज, राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद सिंह। तीन, बिहार छात्र सम्मेलन का सोलहवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? हजारीबाग, पटना, आरा, छपरा, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। और ये जो क्वेश्चन है आपका बिहार मतलब राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार की भूमिका या बिहार में राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है ना, वो चरण था, ठीक है। तो ये हजारीबाग में हुआ था इसका अधिवेशन, सोलहवां अधिवेशन, ऑप्शन ए। चार बोला है कि बिहार के चिरांद नामक पूरा स्थल के जो है प्राचीनतम संस्कृति क्या है? तो चिरांद से जो पाया गया है ना, अब देख लीजिए ऑप्शंस, पूरा पाषाण का है, मध्य पाषाण का है, नव पाषाणिक है या ताम्र पाषाणिक है। तो चिरांद से जो पाया गया है वो पाया गया है नव पाषाणिक, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। पांच बोल रहा है कि बाबा ठाकुरदास ने पटना में किस सोसाइटी की स्थापना की थी? Servant of India, Ramakrishna Mission, Seva Samiti या सोशल सर्विस लीग। तो रामकृष्ण मिशन सोसाइटी की स्थापना की थी। ये छियासठवीं के री एग्जामिनेशन के प्रश्न आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है कि स्वतंत्रता पश्चात बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन बना था? जगन्नाथ मिश्र, ललित नारायण मिश्र, जयराम दौलत राम या जयप्रकाश नारायण। तो जयराम दास दौलत राम ये आपको बिहार के प्रथम राज्यपाल बने थे स्वतंत्रता के पश्चात। अगला प्रश्न जनगणना से है कि वर्ष 2011 में बिहार के कितने जिले में 10 लाख से कम जनसंख्या थी? दो, तीन, चार या पाँच। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी बी, यानी कि तीन जिले थे जिनमें 10 लाख से कम जनसंख्या थी। शिवहर और सुपौल था और एक था शायद आपका लखीसराय था, ठीक है। आठ, बिहार में निम्नलिखित में से किस अनाज का प्रति हेक्टेयर उत्पादन सबसे अधिक है? अब ये जो प्रश्न है आपका आर्थिक सर्वेक्षण से है, ठीक है ना। और ये जो <coughs> प्रश्न था इसके आधार पे था आपका मक्का। मक्का का जो है जो प्रति हेक्टेयर उत्पादन था सर्वाधिक था। यह आर्थिक सर्वेक्षण से आपको सवाल पूछा गया था। बिहार में मछली उत्पादन करने वाले अग्रणी जिले हैं, ये भी आपको आर्थिक सर्वेक्षण से आपको सवाल मिल जाएंगे, ठीक है ना। मधुबनी पूर्वी चंपारण, मधुबनी दरभंगा, पूर्वी चंपारण दरभंगा, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर। तो यदि आपने बिहार से थोड़ा सा भी ताल्लुक रखा है तो इसको आप ऐसे ही बना दीजिएगा। तो मैं यह इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि जो बिहार के बच्चे हैं ना, थोड़ा सा मेहनत कर लें तो जो बिहार के जो पच्चीस प्रश्न है ना, उसमें से निश्चित रूप से आंख मूंद कर बीस तक मार देंगे और ये उनके लिए पॉजिटिव पॉइंट है। हर एक का पॉजिटिव पॉइंट होता है, तो बिहार के बच्चों का ये पॉजिटिव पॉइंट हो जाएगा। तो देख लीजिए, मधुबनी और दरभंगा मिथिलांचल का क्षेत्र है। यहाँ पे एक कहावत फेमस है कि मछली, घी और पान मखान, ठीक है ना। तो उसमें मछली की, की यहाँ पे बहुत बड़ी प्रधानता होती है। आप उस क्षेत्र में चले जाएं तो हर एक के दरवाजे पर, लगभग हर एक गांव में एक ना एक पोखर, दरवाजे तो नहीं लेकिन हर एक गांव में आपको दो तीन पोखर देखने को मिल जाएंगे। तो वहाँ पर मछली का काफ़ी ज़्यादा उत्पादन होता है पहले से भी, और अभी भी जो है वो आर्थिक सर्वेक्षण में भी मधुबनी और दरभंगा में ये स्थान प्रथम आया था। अगला प्रश्न है कि उत्पादन क्षेत्र की दृष्टि से बिहार में शीर्ष श्रेणी रैंकिंग की दालें कौन सी है? मतलब बिहार में दाल उत्पन्न होता है, अब उसमें कौन कौन सी दालें प्रथम स्थान पर आती हैं? मसूर चना, मूंग चना, मूंग मसूर या मसूर खेसारी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, मूंग और मसूर, ये आपको प्रथम था और ये भी आपको आर्थिक सर्वेक्षण से ही सवाल आया था। अब है अगला सवाल कि बिहार में गन्ना उत्पादन में अग्रणी जिला कौन है? ये भी आपको आर्थिक सर्वेक्षण से ही सवाल है, ये री एग्जामिनेशन छियासठवीं का री एग्जामिनेशन है, वहाँ से आया था। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि आर्थिक सर्वेक्षण और बजट को आपको एक बिहार तो आपको पढ़ना है, अब बिहार के अलावा उसका सब सब्जेक्ट जो सब सेट बोलते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। इंजीनियरिंग वाले इसको समझेंगे सबसेट, तो आपको मेन तो बिहार पढ़ना ही है, साथ साथ आर्थिक सर्वेक्षण और बजट को भी आपको अच्छे से पढ़ लेना है। और आपके लिए फ़ायदा क्या है ना, जो पुराने स्टूडेंट हैं आपको तेईस जनवरी को एग्जामिनेशन है तो अभी भी आपको दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस वाला ही बजट और आर्थिक सर्वेक्षण काम कर जाएगा, ठीक है ना। नया बजट आपको नहीं पढ़ना है, तो ये आपके लिए थोड़ा सा पॉजिटिव पॉइंट है। तो देख लीजिए इसमें हो जाएगा आपको पश्चिम चंपारण, पश्चिम चंपारण में ये गन्ना उत्पादन में अग्रणी था। बारह, बिहार के किस जिले में सबसे अधिक नहर सिंचित क्षेत्र है? पश्चिम चंपारण, औरंगाबाद, रोहतास या भोजपुर। तो रोहतास में ये नहर सिंचित ज़्यादा है, रोहतास में आपको नहर है, आपको इंद्रपुरी नहर है, काफ़ी फेमस है। तेरह, बिहार के वे कौन जिले हैं जिनमें 2001 और 2011 में क्रमशः सबसे कम ग्रामीण महिला साक्षरता थी? अब यह आपको जनगणना से सवाल था, ठीक है ना। ऑप्शन देख लीजिए, तो ये था आपको किशनगंज और सहरसा, ऑप्शन डी, यानी कि 2001 और 2011 में कम जो है ग्रामीण महिला साक्षरता जो है क्रमशः किशनगंज और सहरसा में थी। अगला प्रश्न है कि बिहार की अर्थव्यवस्था का विकास दर 2018-19 में स्थिर कीमतों पर क्या थी? तेरह दशमलव पाँच तीन, तेरह ग्यारह दशमलव पाँच तीन, बारह दशमलव पाँच तीन या दस दशमलव पाँच तीन परसेंट। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, दस दशमलव पाँच तीन परसेंट, ठीक है ना। ये आर्थिक विकास दर से बात की जा रही है। अगला सवाल है कि बिहार राज्य सकल राज्य मूल वर्धित जी एस वी ए में कृषि और संबद्ध क्षेत्रों का योगदान वित्तीय वर्ष 2017-18 में कितना था? सत्रह परसेंट, अठारह परसेंट, उन्नीस परसेंट, बीस परसेंट या इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। अब देख लीजिए इस तरह के सवाल अब सेट सेट पे वेरी करता है। किसी सेट में आपको हो सकता है कि दो तीन आर्थिक सर्वेक्षण और बजट से सवाल अर्थव्यवस्था से देकर छोड़ दे, किसी सब्जेक्ट में चार पाँच दे दे। तो ऐस इसीलिए बोला जाता है कि जब आप उस सेक्शन को अच्छे से कर लेते हैं, बिहार के जितने बच्चे हैं ना, एक यही है वो सेक्शन है जो चेंजेबल है, जो वेरिएबल है, यदि इसको वो कमांड कर लेते हैं, बाकी तो उसका यदि थोड़ा बहुत जानते भी हैं, थोड़ा बहुत देख लें, उसी में उसका कवर हो जाएगा। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ जो बिहार के मूल बच्चे हैं वो आर्थिक सर्वेक्षण और बजट को अच्छे से कर लेंगे, बाकी को थोड़ा सा कर लेंगे, उनका कवर हो जाएगा, और बाहर का जो बच्चे हैं उनको तो करना ही पड़ेगा सब। इसका उत्तर ई हो जाएगा जो ऑफिशियल वेबसाइट के अकॉर्डिंग आंसर आया है। ये था बाईस परसेंट था, ठीक है ना। बिहार राज्य सकल रा, राज्य मूल्यवर्धित जीवीए में कृषि का जो योगदान था सत्रह अठारह में वो बाईस परसेंट था। अगला सवाल है कि वर्ष 2019 में बिहार राज्य में बिजली क्षमता की उपलब्धता क्या थी? उन्नीस बाईस की बात की जा रही है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सैंतालीस सड़सठ जो है मेगावाट इसका उपलब्धता हो जाएगा, ठीक है ना। और अगला प्रश्न आते हैं हम लोग सत्रह, बोल रहा है कि किस खाद्यान्न उत्पादन के लिए बिहार को कृषि कर्मण पुरस्कार 2017-18 मिला था। अब 2017-18 की बात की जा रही है तो ऑब्वियसली इसका जो है जो बीस वर्ष होगा वो पहले का होगा, एक साल पहले का होगा। मक्का का, चावल का, गेहूं का या दाल का, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, गेहूं पर मिला था, ठीक है ना। और मेन एग्जामिनेशन पूछा था करंट डाटा, तो उसमें आपको मक्का के लिए गेहूं के मिला था 2020 में, मेन मक्का के लिए, और यहाँ पे आपको उससे पहले वाला में आपको गेहूं के लिए मिला था, ठीक है। कुंवर सिंह जगदीशपुर में कब प्रविष्ट हुए थे? बाईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन, तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन, बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन या पच्चीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन। तो ये ऑप्शन इसका हो जाएगा बाईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। उन्नीस बोल रहा है कि उन्नीस सौ चार ईस्वी में देवधर में गोल्डन लीग की स्थापना ब्रिटिश का बहिष्कार और स्वदेशी आंदोलन की प्रगति के लिए की गई थी। बंगाल में, अवध में, पंजाब में या बिहार में। तो उस समय वो बिहार का अंक था, इसलिए बिहार में हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि सन अठारह सौ सत्तावन में बिहार हेराल्ड आरंभ किया गया था। मुंशी सूरजमल ने, राय रोशनलाल ने, बाबू गुरु प्रसाद सिंह ने या कृष्ण भट्ट ने। तो बिहार हेराल्ड जो थी वो अंग्रेजी पत्रिका थी, तो ये शुरुआत किया गया था आपको बाबू गुरु प्रसाद सेन के द्वारा। तो पत्र पत्रिकाएं से भी आपको यहाँ पर सवाल हो रहा है, तो वो भी आप जरूर देखिएगा बिहार के सेक्शन में, बिहार के चर्चित पत्र पत्रिकाएँ। इक्कीस बिहार में प्रथम समेकित चेक पोस्ट कब स्थापित किया गया था? 2012, 2014, 2018 या 2020 से। तो ये शुरुआत किया गया था आपको 2018 से सड़क जो यातायात है उसको सुदृढ़ करने के लिए। अब आ जाते हैं हम लोग पैंसठवीं बीपीएससी में जो BiharSpecial सवाल पूछा गया था उसको देखना है, हमको जाना है साठ से बासठवीं तक जाना है, ठीक है ना। आइए तो फटाफट जा रहे हैं हम लोग। कश्मीर घाटी के अंतिम मुगल शासक यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था, दफन है पाटलिपुत्र में, राजगीर में, मुंगेर में, नालंदा में, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इन ये जो इनका जो मकबरा है वो निर्वासित जिंदगी जैसे नालंदा में, और वहीं पे इनको दफन भी किया गया था। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। दो, बिहार राज्य के पर्यटन विकास निगम का टैगलाइन क्या है? ब्राइट बिहार, हम सबका बिहार, ब्लिसफुल बिहार या बिहार इज द बेस्ट. तो इसका टैगलाइन जो है ब्लिसफुल बिहार, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न बोल रहा है BiharSpecial पैंसठवीं का कि बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? इक्कीस, सत्रह, बारह या छः, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो गंगा का किनारे यानी कि गंगा किस किस बिहार राज्य में जिलों से प्रवेश करती है, गुजरती है, तो वो टोटल संख्या है आपको बारह है, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। चार, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर में स्थित है? वाल्मीकि, राजगीर, भीम बांध या गौतम बुद्ध। तो भीम बांध अभ्यारण्य जो है मुंगेर में अवस्थित है। पांच बोला है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च लिंग अनुपात दर्ज किया गया था? सिवान, सारण, गोपालगंज या किशनगंज। तो ऑप्शन बी इसका हो जाएगा गोपालगंज।
छः, निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा है? पश्चिम चंपारण, गया, कैमूर, नवादा, इनमें से कोई नहीं से अधिक। तो भारत वन रिपोर्ट जो 2019 है उसी के आधार पर यह वो प्रत्येक साल, प्रत्येक बार दो दो साल के आधार पर दिया जाता है। तो ये जो आपको रिपोर्ट है वो भारत वन रिपोर्ट 2019 के आधार पर है, तो उसको आप लोग देखिएगा। तो सबसे ज़्यादा सघन वन जो है वो आपको पश्चिम चंपारण में हो जाएगा, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सात, बिहार का किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी बहती है? भागलपुर, कटिहार, पटना या बेगूसराय? तो पटना में, पटना जिला में पूरा आप काउंट कीजिएगा तो गंगा नदी का प्रवाह सर्वाधिक है, उसके बाद भागलपुर का स्थान आता है। आठ, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च घनी आबादी प्रति वर्ग किलोमीटर दर्ज की गई है? शिवहर, वैशाली, पटना, दरभंगा, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो ये जो है आपको घनी जो है वो शिवहर में है, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। जनगणना को भी आपको अच्छे से देखना है, हर एक पोर्शन को मजबूत कीजिए ना, आपको सफलता चाहिए तो फिर तो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह, महादेव लाल सराफ, कुमार मिश्र या सत्यनारायण, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। ये भी आपको बिहार का जो राष्ट्रीय आंदोलन में भूमिका है उससे सवाल है। तो वहाँ पे जब गांधी जी ने राष्ट्रीय स्तर पर किया था नमक सत्याग्रह का शुरुआत, तब बिहार में भागलपुर में आपको महादेव लाल सराफ ने किया था। अगला प्रश्न है कि सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? राहुल सांकृत्यायन, यदुनंदन शर्मा, स्वामी सहजानंद या फिर स्वामी योगानंद। तो ऑप्शन ए हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन, ठीक है ना, अंबारी आंदोलन या सत्याग्रह। तो आपको एक और समझिए कि जो कृषक आंदोलन है या राष्ट्रीय आंदोलन है, कब कब कैसे हुआ, जैसे संथाल आंदोलन, कोल विद्रोह, तो वैसे चीज़ों को भी जिसका खासकर बिहार संबंध है उसको भी आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है। बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र, पत्र के संपादक थे अब्दुल बारी, लंबोदर मुखर्जी, मुरली मोहन प्रसाद, रामचंद्र चटर्जी या इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। देखिए मुरली प्रसाद, मोहन प्रसाद, इनका एक आंसर बनता है, ठीक है ना, ऑप्शन के अनुसार, लेकिन बीपीएससी ने इसका ऑप्शन ई दिया। अब इसमें क्या है कि पहले जो सर्च लाइट है उसके सर्च लाइट का आप समझ लीजिए कि 1918 से ये प्रकाशित हो रहा है सर्च लाइट, ठीक है ना। तो पहले इसके जो पहले संपादक थे सैयद हैदर हुसैन थे सर्च लाइट के, ठीक है ना। जब इनको जेल हो गया तब मुरली मोहन, मोहन प्रसाद ने इनका संपादन शुरू किया था। तो ऑप्शन इसका सही होना चाहिए था, लेकिन आयोग ने ई माना है तो इसीलिए आप इसको ई मान के चलिएगा। पहला संपादक सर सैयद हुसैन और दूसरे जो थे वो मुरली मोहन प्रसाद थे, लेकिन उनको नहीं माना आयोग ने। अगला प्रश्न है कि सन 1931 में बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया था? बिहार सोशलिस्ट पार्टी की बात यहाँ पे की जा रही है। फूलन प्रसाद वर्मा, स्वामी योगानंद, नरहरि पारिख या दादा भाई नौरोजी। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा फूलन प्रसाद वर्मा ने। और फिर आप जाइएगा तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी एक उन्नीस सौ चौंतीस वाला भी है, ठीक है ना, तो उस पर भी बात होगी और उसके से भी संबंधित आपको क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। तेरह, बिहार में अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बिहार में अठारह सत्तावन का क्रांति का नेतृत्व आए तो आंख मूंद के आपको कुंवर सिंह ही मान रहा है, ठीक है ना, और कुंवर सिंह ही मानती है बीपीएससी, हमेशा कुंवर सिंह इसको मानती है और हर जगह ही मानती है। यदि किसी क्षेत्र वगैरह का भी बांट देते तभी वो घुमा फिरा कर कुंवर सिंह पर ही आ जाती है। चौदह, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? असहयोग आंदोलन, ठीक है, देखिए स्वामी विद्यानंद, राजकुमार शुक्ल, श्री कृष्ण सिंह, जे बी सेन या इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, स्वामी विद्यानंद ने असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किया था। पंद्रह, आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? सच्चिदानंद सिन्हा। ऑब्वियसली सच्चिदानंद सिन्हा को ही आधुनिक बिहार का निर्माता माना जाता है, तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती, राम सुंदर सिंह, गंगाशरण सिन्हा या रामानंद मिश्र? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वामी सहजानंद सरस्वती। ये उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस के आसपास किया गया था। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किया गया था। फिर बाद में इसी का विस्तार देकर उन्नीस सौ छत्तीस में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? 1601, 1632, 1774 या सोलह सौ इक्यावन, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1632। अब देखिए अभी छियासठ में मैंने पूछा था कि ये सवाल आपको पैंसठ में पूछा गया था और पैंसठ में देख लीजिए सवाल रिपीट होते हैं सवाल, ठीक है ना, सही सवाल बिल्कुल रिपीट होते हैं कुछ क्वेश्चन। तो देख लीजिए वहाँ पे सवाल यहाँ पे पूछा गया कि ईस्ट इंडिया का मतलब डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने बिहार में किस वर्ष अपना फैक्ट्री स्थापित किया, और वहाँ पे था कि 1632 में बिहार यानी कि पटना में किस कंपनी ने, किस ब्रिटिश आ, आ, मतलब किस आ, विदेशी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी, तो वहाँ पे था डच ईस्ट इंडिया कंपनी। तो यहाँ पे ये सवाल हूबहू मिल गया, ठीक है ना। अठारह, बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह, रामलाल सिंह, बंकिम चंद्र चटर्जी या सचेंद्र सन्याल, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। स्वराज दल का, ठीक है ना, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह ने सी आर दास के साथ मिलकर किया था, ठीक है ना, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सी जिला, कौन सा जिला धारवाड़ जो है भू स्तरीय संरचना वाला नहीं है? धारवाड़, ठीक है ना, तो धारवाड़ जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा मुंगेर, जमुई, नवादा, जिसको आपको मुंगेर में खड़गपुर भी बोलते हैं, ठीक है ना, ये हो जाएगा। लेकिन रोहतास, रोहतास जो है, रोहतास और कैमूर जो हो जाएगा ये बिंद श्रेणी के अंतर्गत आ जाएगा, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, ये नहीं है, मतलब धारवाड़ में रोहतास नहीं आता है, वो बिंद श्रेणी में आ जाएगा। अगला प्रश्न है कि नीति आयोग के स्वास्थ्य सूचकांक 2019 के अनुसार बिहार राज्य का स्कोर कितना था? तीन दशमलव एक दो, तीन दशमलव एक तीन, तीन, बत्तीस दशमलव एक एक या बत्तीस दशमलव एक दो। तो देखिए कितने क्लोज कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, और पैंसठवीं का क्वेश्चंस वास्तव में टफ क्वेश्चंस थे, ठीक है ना, तो वहाँ पे कट ऑफ कम थे। इसका सही उत्तर था ऑप्शन डी था बत्तीस दशमलव एक दो। अब आपको नीति आयोग के जो भी रिपोर्ट हैं जो पूरे नेशनल लेवल पर हैं और जो बिहार में जिस जिसका रैंकिंग है उसको भी आपको अच्छे से देखना है। तो मैं क्वेश्चन के थ्रू आपको टॉपिक भी क्लियर करने की कोशिश करूंगा, कुछ ऐसे टॉपिक्स जो आपको मोटे तौर पे आ जाएंगे, खासकर नए बच्चों के लिए, ठीक है ना। पुराने बच्चे तो सॉरी पुराने स्टूडेंट जो होते हैं वो काफ़ी सीनियर होते हैं, उनको एक्सपीरियंस होता है, लेकिन नए लोगों को थोड़ी सी परेशानी होती है। तो टॉपिक भी मैं क्लियर कर रहा हूँ। मैंने आपको नीति आयोग के बारे में बताया, जनगणना के बारे में बताया, उसके बाद बिहार के भूगोल के बारे में बताया, बजट और आर्थिक समीक्षा के बारे में बताया। तो इन चीज़ों को आप लिखते भी चलें या याद करते भी चलें, उनको आप पढ़ लीजिएगा, कर लीजिएगा, ठीक है ना। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में बाल लिंग अनुपात क्या था? 935, 934, 933 या 932। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही 935।
वर्ष 2017-18 के दौरान बिहार में तृतीय क्षेत्र के विकास दर क्या थी? चौदह दशमलव दो परसेंट, चौदह दशमलव छः परसेंट, पंद्रह दशमलव छः परसेंट या पंद्रह दशमलव दो परसेंट। तो ये भी आपको आर्थिक समीक्षा के दौरान ही मिलेगा। यदि सत्रह अठारह की बात की जाए तो उससे पहले के एक साल का पहले का हो जाएगा। इसका सही उत्तर था ऑप्शन ए चौदह दशमलव दो परसेंट। अगला प्रश्न था कि वर्ष 2017-18 में मौजूदा कीमतों पर बिहार राज्य का सकल घरेलू उत्पाद ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट था, कितना था? इतना लाख करोड़ में है, चार लाख सतासी हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ रुपया, तीन लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ चार करोड़ रुपया, एक लाख पचास हज़ार छत्तीस करोड़ रुपया, पाँच लाख तिरसठ हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ रुपया। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए चार लाख सतासी हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ रुपया। अगला प्रश्न था कि पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे जिन्होंने जुलाई 2019 में बिहार के राज्यपाल के रूप में श्री फागू चौहान पद की शपथ दिलाई थी। अब ये करंट था क्वेश्चन है, ये बिहार के करंट का क्वेश्चन था, ठीक है ना। तो उस समय जो पटना न्यायाधीश के, पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे वो थे माननीय ए पी शाही, वर्तमान में संजय करोल हैं। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय करोल। अगला प्रश्न है कि बिहार दिवस का महत्व क्या है जो हर साल बाईस मार्च को मनाया जाता है। आपको पता है कि प्रत्येक साल बाईस मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। बहुत सारे ऑप्शन है, इस से आप लोग देखिए। इसमें क्या हुआ था कि 1912 में बंगाल से, मतलब बिहार को बंगाल प्रेसिडेंसी से अगल अलग किया गया था, तो इसलिए मनाया जाता है इसको, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा कभी प्रदान नहीं किया गया है? बिहार, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सिक्किम। तो ये देखिए सिक्किम, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश ये तो प्रदान किया ही गया है। बिहार ने बहुत पहले काफ़ी मांग की थी लेकिन उस मांग को नहीं मांगा गया था विशेष राज्य का दर्जा का, तो ऑप्शन ए बिहार हो जाएगा। तो ये भी आपको जो घटनाक्रम, जैसे कि अभी वर्तमान में आपको पता है कि जो है जातिगत जनगणना, उस पर काफ़ी चर्चा चल रही है, तो इन चीज़ों को आपको देख लेना है, कर लेना है, संवैधानिक प्रावधानों को देख लेना है, उसके संबंध में राजनीतिक बयानों को देख लेना है, ठीक है ना। हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन आपको पीटीएमएस में आ जाए, ठीक है ना। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं घट रही हैं अभी आपके आसपास में, अभी तीन चार महीने पहले घटी है, आगे आने वाले एग्जाम से पहले घटेंगी, उस सबको आपको याद रखना है, ठीक है, नोट्स बनाना है, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये री एग्जामिनेशन का है, आपको पैंसठवीं का री एग्जामिनेशन का है, ठीक है ना। पैंसठवीं में भी आपको री एग्जामिनेशन हुआ था, ठीक है ना, दिव्यांगजनों के लिए। तो माननीय न्यायाधीश श्री राकेश कुमार ने पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में किस वर्ष दायित्व संभाला था? तो ये आपको 2011 में संभाला था, ठीक है ना। इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। वर्ष 2019 में आर के सिंह ने बिहार के किस निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा जीता था? अभी आर के सिंह जो है वर्तमान में केंद्रीय राज्य ऊर्जा मंत्री हैं, तो ये जो जीते थे सीट 2019 में वो आरा विधान सॉरी लोकसभा क्षेत्र से जीते थे। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। तो बिहार से संबंधित भी प्रश्न था, देख लीजिए पैंसठवीं री एग्जामिनेशन का प्रश्न है। बिहार के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री का नाम क्या है? आर के सिंह, नित्यानंद राय, अश्विनी कुमार या आर के पासवान, रामविलास पासवान। तो वर्तमान में नित्यानंद राय जो हैं वो आपको बिहार के उजियारपुर लोकसभा से सांसद हैं और वो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री भी हैं।
अगला प्रश्न है कि बिहार के किसानों ने किस आंदोलन में चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया था? चंपारण सत्याग्रह, असहयोग, स्वदेशी या सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो ऑप्शन डी हो जाएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ऐसा किया गया था, चौकीदार कर नहीं देने का। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा बिहार के भूगर्भीय इतिहास में सबसे नवीनतम है? दक्षिण पूर्व का धारवाड़ शैल, पठारीय भाग, बिहार का मैदान या दक्षिण पश्चिम का बिंद शैल। तो धारवाड़ तो सबसे पुराना हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपका बिंद शैल है और पठारीय भाग है, लेकिन सबसे जो न्यू है, न्यू है वो आपको बिहार का मैदान हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी का भंडार बिहार के निम्न में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? पटना गया, पूर्णिया गया, पूर्णिया पटना, दरभंगा पूर्णिया, इनमें से कोई नहीं एक देखिए एक चीज़ ऐसे क्वेश्चन में हमेशा याद रखिएगा, नवीन जलोढ़ कहाँ पर आएगा? जहाँ पर हमेशा बाढ़ आता रहता है। लेकिन पटना और गया रीजन ऐसा है कि वहाँ पे बाढ़ बहुत ही कम आता है, सुखाड़ ज़्यादा रहता है, तो इधर ही आपको जो है पुरानी जलोढ़ मिट्टी का भंडार मिलता है, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सात, बिहार में बरौनी रिफाइनरी किसके सहयोग से बनाया गया है? तो ये उन्नीस सौ चौंसठ के आसपास इसका शुरुआत किया गया था और ये शुरुआत किया गया था आपको तत्कालीन सोवियत रूस के द्वारा शुरुआत किया गया था, ऑप्शन सी। बिहार का प्रसिद्ध पशु मेला कार्तिक पूर्णिमा पर आयोजित किया जाता है, कहाँ पर? गया में, मधुबनी में, भागलपुर में या सोनपुर में? ईडी इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक ई, सोनपुर, हाजीपुर, वैशाली, ठीक है ना, ये हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि दक्षिण बिहार में प्रचलित परंपरागत जल संरक्षण सिंचाई पद्धति कहलाती है, आहार और पाइन, नहर और पाइन, सिंचाई और आहार और खरीन या पाइन। तो आहार और पाइन ये प्रणाली जो है दक्षिण बिहार में प्रचलित है, ठीक है ना, आहार और पाइन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर कोसी नदी गंगा में मिलती है? कोसी नदी, कोसी जो है पता है कि गंगा की सहायक नदी है बिहार में, ये भी आपको हिमालय की तरफ से निकलती है, सप्तकोश की हिमालय नेपाल की तरफ से निकलती है। और ये कहाँ पर मिलती है? तो कुर्सेला, कटिहार के आसपास ये कुर्सेला में नामक स्थान पर मिल जाती है, ठीक है ना, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो कौन सी नदियाँ कहाँ पे आके मिलती है, इस तरह के प्रश्न भी आपको पूछे जाते हैं। तो बिहार में बहने वाली नदियों का उद्गम स्थल और वो कहाँ पर जाके मिलती है, ये भी आपको अच्छे से कर लेना है। बहुत ही शॉर्ट है, एक पेज का है, आप लूसेंट बिहार का देखिएगा तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, या फिर अन्य बुक में भी आपको उसकी जरूरत मिलता है तो देख लेना है। विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में है? विक्रमशिला आपको भागलपुर में ही है, आपको पता है, ऑप्शन ए ही इसका सही हो जाएगा, भागलपुर में, ठीक है। बारह, बिहार राज्य का प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद 2017-18 में वर्तमान कीमतों पर बयालीस हज़ार दो सौ बयालीस रुपया था। स्थिर कीमतों पर 2011-12 में प्रति व्यक्ति जीएसडीपी का अनुमान किया था। चार ऑप्शन है, इकतीस हज़ार तीन सौ सोलह, तीस हज़ार, इक्कीस हज़ार तीन सौ सोलह या बीस हज़ार। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इकतीस हज़ार तीन सौ सोलह। अभी अब वर्तमान में भी आपको देख लेना है आर्थिक सर्वेक्षण में कि स्थिर कीमत पर कितना है पर, और जो है चालू कीमत पर कितना है। अगला प्रश्न है कि 2018-19 में बिहार का कौन सा जिला स्थिर कीमतों के आधार पर वर्ष 2011-12 में तीन सबसे समृद्ध जिलों प्रति व्यक्ति आय के अनुसार में से एक है? मतलब कि आपको आर्थिक समीक्षा जो आता है सरकार का, उसके अकॉर्डिंग 2011-12 के आधार वर्ष के आधार पर कौन सा जिला सर्वाधिक जो है प्रति व्यक्ति आय का आधार पर समृद्ध है?
मधेपुरा, गया, बेगूसराय या शिवहर। ऑप्शन सी हो जाएगा बेगूसराय सर्वाधिक जो है समृद्ध माना गया था। अगला प्रश्न है कि बिहार 2017-18 की तुलना में 2018-19 में राज्य अधिशेष लगभग कितने परसेंट की वृद्धि हुई थी? 40 परसेंट, पचास परसेंट, चौवन परसेंट या चौवालीस परसेंट में से कोई नहीं, एक से अधिक। यह वह दौर था जब बिहार सरकार का जो बजट था वो अधिशेष में ज़्यादा था, यानी कि सरप्लस चला जाता था। तो प्रत्येक सर लगातार सरप्लस होता चला गया था। तो पिछले वर्ष की तुलना में यहाँ पे इस क्वेश्चन में 2017-18 की तुलना में 2018-19 में चौबीस चौवालीस परसेंट का वृद्धि हुआ था। तो इस साल भी आप देख लीजिएगा कि उन्नीस बीस की तुलना में बीस इक्कीस में कितना परसेंट का वृद्धि हुआ है या कमी हुआ है, इस चीज़ को आपको देखना है, ठीक है ना। बिहार में मोटे अनाज का कुल उत्पादन 2017-18 में और उसकी विकास दर 2013-14 में एवं 2017-18 में क्या थी? देख लीजिए आपके पास चार ऑप्शन है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन दशमलव एक पाँच और छः परसेंट, ठीक है। अगला प्रश्न, बिहार का सामाजिक विकास को बढ़ावा देने के लिए जीविका अभूतपूर्ण सफलता प्राप्त की है। सितंबर 2018 तक गठित स्वयं सहायता समूहों की अनुमानित संख्या कितनी है? अब आपको जीविका के कितने वर्कर्स हैं, कितना इनका काम है, ये सब भी आपको आर्थिक समीक्षा में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इसका जो सही उत्तर था वो था आपका आठ दशमलव एक सात लाख सदस्य। सत्रह, किसान क्या करें, किसान क्या करें किसने लिखी है? बहुत ही फेमस पुस्तक है। स्वामी सहजानंद सरस्वती, कार्यानंदन शर्मा, बाबा रामचंद्र या उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने लिखा था किसान क्या करें। मदरलैंड के जो है प्रकाशक है, किसने इसकी मतलब कि संपादित किया था या प्रकाशित किया था? राजेंद्र प्रसाद, मोहम्मद शफी, मजरूल हक या ब्रजकिशोर प्रसाद। तो मजरूल हक इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। पटना युवक संघ की स्थापना हुई थी 1917 में, 1925 में, 1927 में या 1930 में, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो 1927 में पटना युवक संघ की स्थापना हुई थी, ठीक है ना। और इसके जो अध्यक्ष थे वो क्या थे? तो मनिंद्र नारायण राय, मनिंद्र, मनिंद्र नारायण राय, ठीक है ना। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। पाटलिपुत्रा में बुलाई गई प्रथम जैन संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? वसुमित्र, स्थिरमित्र, स्थूलभद्र या सुधर्मन, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। स्थूलभद्र, ठीक है ना, पाटलिपुत्रा में किया गया था तीन सौ ईसा पूर्व प्रथम जैन संगीति। और दूसरी जैन संगीति जो थी वो थी आपको बल्लभी गुजरात में थी, ठीक है ना। अगला प्रश्न, किस शासक ने अपनी राजधानी पटलाई पाटलिपुत्र में स्थानांतरित की थी? बिंबिसार, उदयन, अजातशत्रु या चंद्रगुप्त मौर्य। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी उदयन, ठीक है ना। 1922 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन की अध्यक्षता कौन थी? पहले ही प्रश्न में हमने बताया था कि सबसे पहले 1912 में जो हुआ था, 1912 में पटना में हुआ था, वो आर एन माधवलकर थे, वो अट्ठाईसवां था। और ठीक 1922 में जो हुआ था अड़तीसवां हुआ था, ठीक है ना, तो वो गया में वो गए थे सी आर दास। तो देख लीजिए सी आर दास ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न के आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में बिहार के नील उगाने वालों का प्रश्न किसने उठाया था? राजकुमार शुक्ल के बारे में संबंध देखिए कैसे कैसे सवाल को पूछ रहा है, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए ही इसका सही उत्तर जाएगा। राजकुमार शुक्ल गए थे उन्नीस सौ सोलह के कांग्रेस अधिवेशन में लखनऊ में, और उन्होंने गांधी जी से मिलकर बिहार के किसानों के संबंध में समस्या सुनाई थी और उनसे आग्रह किया था कि आप बिहार आइए। तो ये सवाल तो आपको इसका पेटेंट सवाल है बीपीएससी का, ठीक है।
जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन की स्थापना 1920 में किसने की थी? S N Haldar, Byomkesh Chakraborty, Ramesh Paul या स्वामी विश्वनाथ। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा आ, सच आ, मतलब एस एन हल हल्दर, ठीक है ना। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्ताईसवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? M N Sinha, R K Madholkar, Mazharul Haq या राजेंद्र प्रसाद। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ई हो जाएगा, ठीक है ना। इनमें से कोई नहीं, एक सत्ताईसवां अधिवेशन जो था उन्नीस सौ ग्यारह में कलकत्ता में किया था, ठीक है ना। और इनके थे विशनधर थे, ठीक है ना, और वहीं पर प्रथम बार जनगणमन गाया गया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, राष्ट्रीय आंदोलन और जो उसका स्थान हुआ था। अब आ जाते हैं चौसठवीं बीपीएससी के पास, फिर हम लोग तिरसठवीं और फिर साठ से बासठवीं, मतलब कि आपको एक ही वीडियो में थोड़ा सा लंबा जरूर होगा, आपको सारे BiharSpecial क्वेश्चंस को करा दिया जाएगा। और जो नए बच्चे हैं इसको देख लें, बहुत ज़्यादा उनको जो है रिपीट करके देख लें, बहुत चीज़ उनको क्लियर हो जाएगा और उससे संबंधित टॉपिक वो जरूर देख लेंगे क्वेश्चन से संबंधित। भगवान बुद्ध के महान परिनिर्वाण के बाद पहली बार बौद्ध संगति हुई थी, कहाँ पर हुई थी? आपको पता है कि प्रथम बौद्ध संगति राजगिरी में हुई थी, ठीक है ना, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों को अधिकार को बंगाल किराएदारी अधिनियम जो टेनेंसी एक्ट था कब स्वीकार किया गया था? अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ तिरानवे। ऑप्शन सी हो जाएगा अठारह सौ पचासी में। और जब उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन हो गया था, फिर इसको बिहार टेनेंसी एक्ट इसी को परिवर्तित करके नाम रख दिया गया था। अगला प्रश्न है कि बिहार जो है कब भारत में एक स्वतंत्र प्रदेश बना? अठारह सौ संतानवे, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ सात या उन्नीस सौ बारह में? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उन्नीस सौ बारह में बना था। आपको पता है कि आ, मतलब कि बंगाल से बिहार को काट करके अलग कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, चंपारण में गांधी जी को आमंत्रण किसने दिया था? देखिए अभी हम लोग <laughs> पैंसठवीं में भी देख रहे थे, राजकुमार शुक्ल। ये पेटेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब ये क्वेश्चन तो सबके लिए ईजी हो जाएगा, ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। बिहार सोशलिस्ट पार्टी कब गठित हुई थी? उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ इकतीस या उन्नीस सौ चौंतीस। इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है बीपीएससी हमेशा मानती है उन्नीस सौ चौंतीस, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। छह, इनमें से किसने बिहार में पहले जो है कांग्रेस मंत्री सभा का नेतृत्व किया था, ठीक है ना। एक मिनट, ये जो बिहार सोशलिस्ट पार्टी है इसको बीपीएससी मानती है ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकतीस मानती है, ठीक है। चलिए इसको आप लोग करते रहिए, इसको हम लोग जरा देख लिया जाएंगे अगले, मतलब कि आगे देख लेंगे, ठीक है। इसको उन्नीस सौ इकतीस मानती है बीपीएससी, ठीक है। आते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या छः, इसमें से बिहार में किसने पहली बार जो है कांग्रेस मंत्रिसभा का नेतृत्व किया था? अनुग्रह नारायण सिन्हा, अब्दुल बारी, जयप्रकाश नारायण या श्री कृष्ण सिन्हा। तो कांग्रेस मंत्रिमंडल का नेतृत्व जो है श्री कृष्ण सिन्हा ने किया था, ठीक है ना। साथ जो है नील विद्रोह के बारे में जो है सही क्या है? अब लोग देख लीजिए, चार ऑप्शन है इत्मीनान से। रैयत नील की खेती नहीं करना चाहते थे पर ज़बरदस्ती करवाई जाती थी। उसके बाद है रैयत नील की खेती करना चाहते थे पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी। रैयत नील की खेती नहीं करना चाहते थे पर उनमें से एक अमान्य मूल्य पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन है।
या नीले रंग के झंडे वाले का एक विद्रोह आंदोलन था, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, रैयत नील की खेती नहीं करना चाहते थे पर उनके अमान्य मूल्य पर जबरदस्ती खेती करवाई जाती थी। कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए थे? आरा, पटना, बेतिया, वाराणसी, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। ये सर्वविदित है कि जब यहाँ से जो है दानापुर से छावनी से जब सैनिक विद्रोह करके गए थे, कुंवर सिंह से मिले थे आरा में और वहाँ पर वो शामिल हो गए थे। छात्र भी इसको आरा ही मान के आए थे। ये क्वेश्चन जो है हाईकोर्ट में भी गया था, लेकिन बीपीएससी अंत तक इसको पटना ही मानी थी, ठीक है ना। बीपीएससी इसको पटना मानी थी, लेकिन एक्चुअल इसका आंसर आप आरा दिमाग में रखिए, बीपीएससी इसको पटना मान के चली थी। नौ, नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार के लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ आ, किस कर के विरोध में सरकार का विरोध किया था? चौकीदारी, हाथी, डेवलपमेंट या मतलब। तो नमक कर के दौरान चौकीदारी कर विरोध भी काफ़ी फेमस हुआ था, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा हुआ था? स्वामी सहजानंद, कार्यानंद शर्मा, राहुल सांकृत्यायन, यदुनंदन शर्मा, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो जैसे ही बात होगी बिहार में किसान सभा आंदोलन से, तो इसमें सारे के सारे थे, तो इसलिए इसका ई ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना, एक से अधिक हो जाएगा, जिसमें स्वामी सहजानंद हो जाएगा, राहुल सांकृत्यायन हो जाएगा, कार्यानंद शर्मा हो जाएगा। ग्यारह, किस वर्ष झारखंड राज्य अस्तित्व में आया था? तो बहुत ही आसान सवाल है कि 2000 ईस्वी में झारखंड राज्य जो है ये आ गया था, आपको अस्तित्व में आया था। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बारह, एक भारतीय राज्य में के रूप में बिहार कब बना था? 1911, 1912, 1936 या 2000 ईस्वी। और ये सवाल आपको दो रिपीट थे, एक 1912 था और इसका उत्तर जो है बीपीएससी 1936 मानी थी, लेकिन बिहार जो है बंगाल से अलग करके 1912 में ही आ गया था। चूंकि अब इस तरह से सवाल है तो एक भारतीय राज्य के रूप में बिहार कब बना था, तो 1936 में यहाँ पे ये आया था और 1936 ही मानी थी इसको, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? रोहतास पठार, उत्तर पश्चिमी पहाड़ियाँ, उत्तर गंगा मैदान या खड़गपुर पहाड़ियाँ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, खड़गपुर की पहाड़ी। खड़गपुर की जो पहाड़ी है ये आपको धारवाड़ श्रेणी का है, इसीलिए ये सर्वाधिक पुरानी मानी जाएगी। जुलाई 2018 तक पटना जिला जो है कितने जिलों से संबंध था? सात, आठ, नौ या दस। मतलब पटना जिला किस किस जिलों से संबंध रखता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, करंट था उस समय का, तो नौ जिलों से ये संबंध रखता था। अच्छा, ठीक है। और मैंने इसी में बताया था कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन किस कब हुआ था, तो 1931 में, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर आप 1931 ही मानिएगा। बिहार सोशलिस्ट पार्टी का जो है इसी सवाल में आगे था 1931, ठीक है ना, बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन। बिहार का अधिकांश क्षेत्र आच्छादित है पहाड़ी मिट्टी से, कछारी मिट्टी से, रेगुर से या तराई से। तो आपको पता है कछारी जो मतलब कि मिट्टी जहाँ पे आपको नदी से या फिर इस तरह की चीज़ों से बहा कर आती है मिट्टी, तो उस तरह की मिट्टी से यहाँ पे आच्छादित है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के राज्यों में निम्नतम साक्षरता दर 2011 की दृष्टि से बिहार का स्थान है, कौन सा स्थान है? तो यहाँ की साक्षरता सर्वाधिक कम थी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका, देख लीजिए, भारत के राज्यों में न्यूनतम साक्षरता दर, न्यूनतम साक्षरता दर दो हज़ार ग्यारह के जनसंख्या बिहार का स्थान है, तो न्यूनतम साक्षरता दर, साक्षरता दर में तो इसमें प्रथम स्थान आ जाएगा, ठीक है ना, न्यूनतम में। भारत के राज्यों में जूट उत्पादन की दृष्टि से बिहार का स्थान क्या है? तो जूट उत्पादन की दृष्टि से जो बिहार का स्थान है वो द्वितीय है, प्रथम स्थान पर आपको पता है कौन है, पश्चिम बंगाल है। बिहार के किस प्रकार के उद्योगों की प्रत्याशा एवं संभावनाएं अधिक है? पता है कि बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, ठीक है ना, तो उस आधार पर यहाँ पे तिल शोधन तो होगा ही नहीं, वन आधारित उद्योग होगा ही नहीं, बालू खनन होगा ही नहीं, तो सिर्फ कृषि आधारित यहाँ पे संभावनाएं ज़्यादा है। एक रिपोर्ट के अनुसार दिसंबर 2017 से फरवरी 2018 के मध्य फोर जी सिग्नल की उपलब्धता की दृष्टि से देश के 20 शहरों में पटना का स्थान क्या था? प्रथम, द्वितीय, उन्नीसवां या बीसवां। ये उस समय का करंट था और ये उस समय जो पटना का स्थान था वो प्रथम था। सुलभ इंटरनेशनल ने बिहार के किस राज्य में सस्ती दर पर पेयजल उपलब्ध कराने हेतु सुलभ जल प्रोजेक्ट प्रारंभ किया है? पटना, भागलपुर, दरभंगा या पूर्णिया। ये दरभंगा में शुरुआत किया गया था इसका। बिहार के मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के संबंध में कौन सा कथन जो है असत्य है? यहाँ पे देख लीजिए, हमको असत्य चुनना है, ठीक है ना। योजना का वार्षिक व्यय बहत्तर सौ इक्कीस करोड़ प्रस्तावित है। शिक्षा, स्वास्थ्य और समाज कल्याण के तीनों विभागों पर इसका संचालन किया जाएगा। जन्म से स्नातक तक की शिक्षा पूर्ण करने के लिए प्रत्येक कन्या को साठ हजार रुपया प्रदान किया जाएगा और कन्या शिशु के जन्म के समय उसके परिवार को दो हजार रुपया प्रदान किया जाएगा। तो इसमें क्या है ना कि देख लीजिए ए, बी और डी सही है, लेकिन जो टोटल अमाउंट जो था, ये टोटल अमाउंट जो था साठ हज़ार नहीं हो रहा था, तो चौवन हज़ार एक सौ हो रहा था तत्कालीन, ठीक है ना, चौवन हज़ार एक सौ हो रहा था। तो इस आधार पर जो ये ऑप्शन जो था, ये ऑप्शन आपका गलत था, ऑप्शन सी इसका गलत था। अब आ जाते हैं हम लोग तिरसठवीं बीपीएससी में, फिर हम लोग साठ से बासठवीं बीपीएससी की तरफ मूव करेंगे, जो BiharSpecial प्रश्न का संग्रह है, ठीक है ना। अब आ जाते हैं बिहार के निम्नलिखित जिलों में से कौन जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? मधुबनी, किशनगंज, सीतामढ़ी या पूर्णिया। तो आप लोग देख लीजिएगा, किशनगंज तो करता है, मधुबनी और सीतामढ़ी भी करता है, लेकिन पूर्णिया आपको साझा नहीं करता है। तो इस आधार पर इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। और कुल सात जिले नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं बिहार के। दो, निम्नलिखित में से कौन सा भारत, आ, कौन सा भारत के बिहार राज्य में मौजूदा एकमात्र यूनेस्को, यूनेस्को का धरोहर स्थल है? महाबोधि मंदिर, नालंदा, नालंदा का बौद्ध मठ, विक्रमशिला मठ का प्राचीन स्थल, शेरशाह सूरी का मकबरा, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो ए और बी दोनों आ गए थे, ठीक है ना, ए और बी दोनों आ गए थे, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा ई एक से अधिक, ठीक है। Barh super thermal power station जो है एनटीपीसी द्वारा वो किस राज्य में स्थित है? तो बाढ़ आपको पता है कि बिहार के बाढ़ जिला में स्थित है, एनटीपीसी का ऑप्शन है इसका सही हो जाएगा बिहार में। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब किया था? बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कब किया था? उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ इकतीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में। तो ये भी सहजानंद स्वामी के द्वारा ही किया गया था, उन्नीस सौ अट्ठाईस और उनतीस के बीच में किया गया था। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत काउंसिल अधिनियम उन्नीस सौ नौ या भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस।
1936 में बिहार को अलग किया गया था, इसीलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत सरकार अधिनियम 1935, ठीक है ना। मतलब अब ये इसको ऐसे समझिए कि बिहार को फिर से काट करके आ, मतलब कि उड़ीसा को अलग किया गया था, ठीक है ना, 1936 में, तो उसी के आधार पर ये सवाल बन रहा था, तो इसलिए इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, बिहार में कृषि भूमि के जोतों का औसतन आकार दूसरे राज्यों की तुलना में कितना है? न्यूनतम, न्यूनतम से द्वितीय, उच्चतम या उच्चतम से द्वितीय, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। ऑप्शन ई हो जाएगा। ई ऑप्शन होने का कारण ये है कि ऑल दो बिहार के जो भूमि जोतों का जो आकार है वो सर्वाधिक कम है, ठीक है ना, ठीक है, लेकिन बावजूद इसके जो है जो है कुछ ऐसे राज्य हैं जो इससे भी कम थे, बिहार से भी कम थे, इसलिए इसका आधार जो है ई हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारत के किस राज्य में वर्तमान मूल्यों पर नवीनतम प्रति व्यक्ति आय न्यूनतम है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा बिहार। बिहार के नवीनतम वार्षिक प्रति व्यक्ति बिजली का उपभोग क्या है? ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसको आप लोग कीजिए, हम लोग देख लेते हैं कि इसका ऑप्शन एग्जैक्टली क्या होगा। थोड़ा सा आप लोग रुक जाइए, ठीक है। ये प्रश्न देखिए, इस प्रश्न का उत्तर आठ का जो सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ई ही होगा, और पहले वाले का जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका, देखिए ये जो हो जाएगा वो न्यूनतम से द्वितीय हो जाएगा, ठीक है ना। ये वाला जो हो जाएगा बिहार में कृषि भूमि जोतों का औसतन आकार जो है दूसरे राज्यों की तुलना में क्या होगा, न्यूनतम से द्वितीय होगा। अब ये किसके आधार पर था, तो ये आर्थिक समीक्षा जो था आपको, ठीक है ना, न्यूनतम से द्वितीय, ये दो हज़ार ग्यारह, बारह, दो हज़ार दस ग्यारह के आधार पर बताया गया था कि केरल के बाद भारत में राज्यों में दूसरा सबसे कम कृषि भूमि जोत है। केरल में सर्वाधिक कम कृषि भूमि जोत है, उसके बाद बिहार ही ऐसा है जहाँ पे द्वितीय न्यूनतम द्वितीय है कृषि भूमि जोतों की आकार, ठीक है ना। और देख लीजिए यहाँ पे भारत के किस राज्य में वर्तमान मूल्यों पर नवीनतम प्रति व्यक्ति आय न्यूनतम है, तो ऑब्वियसली बिहार हो जाएगा। अब यहाँ पे आई है बिहार में नवीनतम वार्षिक प्रति व्यक्ति बिजली का उपभोग क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका न्यूनतम हो जाएगा, ठीक है ना, न्यूनतम है बिहार में जो है प्रति व्यक्ति बिजली का खपत जो है न्यूनतम है, ठीक है ना, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। अब देखिए बिहार में प्रति व्यक्ति एक लाख जनसंख्या पर सड़क की लंबाई क्या है, तो सड़क की लंबाई यहाँ पे आपका हो जाएगा न्यूनतम नहीं होगा बल्कि ई हो जाएगा। ऑल दो बिहार में सड़क की लंबाई सर्वाधिक कम है, लेकिन जो उत्तर प्रदेश है, हरियाणा है, वहाँ पर भी बिहार से कम है, इसलिए इसका उत्तर ई हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुहा के पास गंगा में मिलती है, ठीक है ना। अब गंगा जो है बीचों बीच ऐसे निकलती है, तो फतुहा के पास जो आसपास, पटना के आसपास फतुहा जो आसपास है, यहाँ से इधर से आकर निकलती है, मिलती है, वो क्या है, तो आप देख लीजिए सोन, पुनपुन, सकड़ी या बलान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पुनपुन हो जाएगा। तो नदी का उद्गम स्थल और उसका गंगा में कहाँ पर मिलान होता है, ये भी आपको अच्छे से कर लेना है। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार का जलवायु किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, C W G, A W, C A W या सी बी डब्ल्यू? इसका सही उत्तर हो जाएगा सी डब्ल्यू जी, ठीक है ना। और थॉर्नवेट जो है वो सी ए डब्ल्यू करता है, ठीक है। तो ये भी आपको जलवायु वर्गीकरण है, ये आपको बिहार के भूगोल में मिल जाएगा।
अगला प्रश्न है कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण जिला में कौन सी मिट्टी अधिकांश पाई जाती है? काली, नवीन जलोढ़, प्राचीन जलोढ़ या लाल मिट्टी? तो ये क्षेत्र जो है ना बाढ़ग्रस्त है, तो यहाँ पे आपको नवीन जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला कौन सा है? सिवान, गया, वैशाली या पूर्णिया? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पूर्णिया। अगला प्रश्न देखिए, त्रिवेणी नहर किस नदी पर निर्मित है? कोसी पर, सोन पर, गंडक पर या कमला पर? तो गंडक नदी पर त्रिवेणी नहर निर्मित है, ठीक है ना, काफ़ी फेमस है ये। जैन धर्म के प्रवर्तक जो है महावीर जी का मुख्य स्थान कहाँ पर है? मनेर, राजगीर, पावापुरी या जलान फोर्ट? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पावापुरी। कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए, चूना पत्थर के लिए, लिथियम के लिए, बॉक्साइट के लिए? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चूना पत्थर के लिए, ठीक है। और कैमूर और रोहतास जो पठार है या पहाड़ है वो विंध्य श्रेणी की पहाड़ है, ये भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया था, उसका नाम क्या था? जनक्रांति, हुंकार, कृषक समाचार या विद्रोह? हुंकार नामक जो कृषकों के समस्या से संबंधित था उसका प्रकाशन किया गया था। 1913 में अनुशीलन समिति की पटना में एक शाखा खोली गई थी, इसकी स्थापना किसने की थी? रेवती नाग, यदुनाथ सरकार, सचिन सन्याल या मजरूल हक? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सचिंद्र सन्याल। अगला प्रश्न है कि उन्नीस सौ बाईस में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया था? देखिए, एक तो है बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन, तो उसमें तो आपको स्वामी सहजानंद सरस्वती आ गए, लेकिन उन्नीस सौ बाईस में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया था? तो दो व्यक्ति का इसमें योगदान था, एक थे श्री कृष्ण सिंह और एक थे मोहम्मद जुबैर, ठीक है ना। तो इन दोनों का योगदान था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई हो जाएगा, यानी कि एक से अधिक हो जाएगा। अगला प्रश्न बोल रहा है कि उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? अब देखिए यहाँ पे दो आ, मतलब सोशलिस्ट पार्टी है, उन्नीस सौ इकतीस वाले थे अलग है, और उन्नीस सौ चौंतीस वाले जो बिहार सोशलिस्ट पार्टी थे इसके जो अध्यक्ष है आचार्य नरेंद्र देव थे, ठीक है ना, और सचिव जो थे वो जयप्रकाश नारायण थे, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार उन्नीस सौ चौंतीस में बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण, ऑप्शन बी। बिहार आ, बिहार में भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? बिहार में भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? एन के सिन्हा, जगजीवन राम, श्यामानंद प्रसाद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संविधान सभा के सदस्य राजेंद्र प्रसाद थे, ऑप्शन बी। बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? अब देखिए यहीं पर आ रहा है सवाल, श्री कृष्ण सिंह, मोहम्मद यूनिस, जी एस लाल या बहाव अली। इससे पहले छियासठवीं वाला में था कि बिहार का प्रथम मुख्यमंत्री कौन था, तो वहाँ पर श्री कृष्ण सिंह मारे थे, लेकिन यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था, तो इसलिए यहाँ पे मोहम्मद यूनिस हो जाता है, ठीक है ना। तो यहीं पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है ई ऑप्शन को लेकर, तो थोड़ा सा आप एनालाइज कीजिएगा, आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। अब अगला आते हैं प्रश्न कि पटना लॉन का नाम गांधी मैदान के रूप में कब किया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, साइमन आयोग के विरोध के दौरान, चंपारण सत्याग्रह के दौरान या भारत के स्वतंत्रता के अवसर पर? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। देखिए अठारह सौ चौबीस से लेकर के अठारह सौ चौबीस से लेकर के उन्नीस सौ अड़तालीस तक जो है गांधी मैदान का नाम पटना लॉन था, लेकिन गांधी जी के सम्मान में जो है इसका जब उनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस तो इसका नाम कर दिया गया था गांधी मैदान कर दिया गया था, ठीक है ना। और यहाँ पे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान काफ़ी स्वतंत्रता सेनानी आते थे, यहाँ पे जमा होते थे, अपनी रणनीति बनाते थे, तो इसलिए इसका उत्तर ई हो जाएगा। बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच, सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच या उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पाँच या सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी, ठीक है ना। और जब ये अमल किया कब हुआ था तो 16 अक्टूबर 1905 को ये अमल हुआ था। तो यहाँ से दो प्रश्न है, घोषणा आपको 19 जुलाई 1905 को कर्जन के द्वारा किया गया था और इसका इंप्लीमेंटेशन 16 अक्टूबर 1905 को किया गया था। अब आ जाते हैं हम लोग 60 से बासठवीं के बीच में आ जाते हैं, ठीक है ना। ये प्रश्न आपको 60 से बासठवीं है, Bihar Special अंतिम सीरीज है। तो बिहार 2005-6 से लेकर के 2014-15 के मध्य किस क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की थी? कृषि, बैंकिंग, रजिस्टर विनिर्माण या परिवहन? ऑप्शन सी इसका हो जाएगा रजिस्टर विनिर्माण। प्रति व्यक्ति आय के मापदंड के अनुसार बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? बेगूसराय, मधेपुरा, सुपौल या शिवहर? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी मधेपुरा, और सर्वाधिक अमीर तो वो हो जाएगा बेगूसराय, ठीक है। अगला प्रश्न बता रहा है कि जीविका बिहार सरकार की एक पहल है, इसका संबंध किससे है? रोजगार सृजन से, वित्तीय समावेशन से, गरीबी उन्मूलन से या सार्वजनिक वितरण से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रोजगार सृजन से, ठीक है ना। ये साठ से बासठ का सवाल है। अगला सवाल है कि बिहार में सुपर जो है परियोजना का संबंध किससे है? स्वास्थ्य से, गरीबी से, बैंकिंग से या नगर निगम वित्त से? इसका सही उत्तर हो जाएगा नगर निगम वित्त से, ठीक है। सुपर का था कि सपोर्ट अर्बन करके कुछ था, तो इस तरह का नगर निगम से हो जाएगा इसका। अगला है कि बिहार में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो चूंकि ये उस समय का डाटा है साठ से बासठ में दो हज़ार सत्रह सोलह का डाटा था, तो उसके अकॉर्डिंग इसका उत्तर सी था, ठीक है ना। लेकिन वर्तमान डाटा आपको देखना है तो एनएच की वर्तमान जो लंबाई है बिहार में वो है आपको तिरपन जो है तिरपन अंठावन किलोमीटर एनएच की लंबाई, इसको याद रखिएगा वर्तमान में, ये दो हज़ार उन्नीस के डाटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए कि बिहार राज्य में प्रति व्यक्ति ऊर्जा उपभोग कितना है? तो चूंकि ये पुराना डाटा है उसके अकॉर्डिंग इसका उत्तर था 203 किलो वाट आवर, ठीक है ना। लेकिन वर्तमान का जो डाटा है 2019 का, वो डाटा आपको बता रहा है कि जो वर्तमान का जो ऊर्जा खपत है वो है 332 किलो वाट आवर, ठीक है ना, प्रति व्यक्ति। तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है, नए डाटा से आपको कोरिलेट करना है। अगला प्रश्न है कि बिरसा को सोते हुए पकड़ा गया था एक फरवरी उन्नीस सौ को, दो फरवरी उन्नीस सौ को, तीन फरवरी उन्नीस सौ को या चार फरवरी उन्नीस सौ को। तो बीपीएससी के अकॉर्डिंग इसका सही उत्तर था तीन फरवरी उन्नीस सौ ईस्वी को बिरसा को सोते हुए पकड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि किसने यूरोपियन नील बगान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? तो ऑब्वियसली राजकुमार शुक्ल। देखिए ये प्रश्न आपको लगभग चार बार आ गया होगा अभी तक, ठीक है ना, पेटेंट प्रश्न है राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल गए थे, कहाँ पर गए थे? उन्नीस सौ सोलह के लखनऊ के अधिवेशन में, कांग्रेस के अधिवेशन में, और वहाँ पर गांधी जी का ध्यान आकृष्ट किया था। अगला प्रश्न, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उनकी परीक्षा के केवल बीस ही दिन बचे थे? राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर, जयप्रकाश नारायण या श्री कृष्ण सिंह? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जयप्रकाश नारायण ने पटना कॉलेज छोड़ दिया था जबकि उनकी परीक्षा में बीस दिन बचे थे। कब? तो असहयोग आंदोलन के दौरान। अगला प्रश्न है कि अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस से कौन जुड़े और आई ए एन आंदोलन के साथ भी जुड़े थे? जयप्रकाश नारायण, बैकुंठ शुक्ल, शीलभद्र याजी या रामनारायण प्रसाद।
तो बिहार का राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान, इसको भी आपको अच्छे से देखना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी शीलभद्र याजी। अगला प्रश्न आते हैं कि बिहार के किस वकील ने किस वकील ने असहयोग आंदोलन के समय अपनी लाभप्रद वकालत छोड़ दी थी? जयप्रकाश नारायण, राजेंद्र प्रसाद, सहजानंद सरस्वती या राजकुमार शुक्ल, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो बिहार के किस वकील ने असहयोग आंदोलन के दौरान, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद जी ने अपनी वकालत छोड़ दी थी और इसी आंदोलन के दौरान जो जयप्रकाश नारायण जी थे उन्होंने अपने कॉलेज की परीक्षा छोड़ दी थी। उदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित है? बंगाल, बिहार, गुजरात या तमिलनाडु। तो उदंतपुरी पाल कालों का पाल शासक जो थे बिहार में, उनके द्वारा स्थापना किया गया था। बी हो जाएगा इसका सही, बिहार में है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि बिहार के प्रथम मुस्लिम विजेता कौन थे? मलिक इब्राहिम, इल्तुतमिश, बख्तियार खिलजी या अली मर्दान खिलजी? बख्तियार खिलजी, बख्तियारपुर, ठीक है ना, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? नान्यदेव, नरसिंहदेव, विजयदेव या हरदेव? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नान्यदेव, ठीक है ना। दरभंगा के क्षेत्र की तरफ इसका है साम्राज्य। नालंदा बिहार का विध्वंसक किया था बख्तियार खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद बिन तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी। इसका सही उत्तर हो जाएगा बख्तियार खिलजी, ठीक है ना। कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? हरि सिंह। देखिए कर्नाट वंश से आपको तीन प्रश्न थे, पहला तो आपको हो गया प्रथम शासक, अब है अंतिम शासक। देख लीजिए ऑप्शन, हरि सिंह, राम सिंह, मिति सिंह या श्याम सिंह। ये बिहार के दरभंगा क्षेत्र के आसपास का ये कर्नाट वंश था और इसी के समय में मिथिलांचल का काफ़ी प्रोग्रेस हुआ था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हरि सिंह। संस्थापक नान्यदेव, अंतिम संस्थापक हरि सिंह। अब देखिए राजनीतिक रत्नाकर के लेखक कौन से हैं? चंदेश्वर, विद्यापति, ज्योतिश्वर या बढ़िम ब्रह्मदेव, ये इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर था ऑप्शन ए चंद्र चंदेश्वर। और ये भी राजनीतिक रत्नाकर जो है हरि सिंह जो थे उन्हीं के दरबार में कर्नाटक वंश में ये रहते थे, कवि थे, ठीक है। अगला देख लीजिए उदंत प्रकाश के लेखक कौन है? मौली कवि, बोधराज, परमल या विद्यापति। ऑप्शन ए हो जाएगा मौली कवि, ठीक है ना। कवि, उनकी रचनाएं, ये भी बिहार से संबंधित सवाल आ रहा है आपको। निम्नलिखित नहर प्रणालियों में किसने बिहार में सिंचाई होती है? ऊपरी गंगा, त्रिवेणी, शारदा या पूर्वी यमुना? त्रिवेणी नहर, ठीक है ना, ये भी गंडक नदी पर है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भू आकृति में से किसमें बिहार द्वारा जो है किसके द्वारा बिहार राज्य का उत्तर पश्चिम भाग भी घिरा हुआ है? तो देखिए ये उत्तर हो गया, ये वाला उत्तर हो गया और ये पश्चिम वाला हो गया, और इधर आपको पूर्वी चंपारण वगैरह है, सोमेश्वर की श्रेणी, ठीक है ना। तो इसलिए आपको थोड़ा यदि मैप पर पढ़िएगा भारत का भूगोल या बिहार का भूगोल तो ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा सोमेश्वर की पहाड़ी। तेल नदी निम्नलिखित में से किस की सहायक नदी है? बागमती, घाघर, गंडक या कमला, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। तेल नदी जो है ना वो आपको जो महानदी है उसकी सहायक नदी हो जाएगी, ठीक है ना। तो ऑप्शन ई इसका सही हो जाएगा, महानंदा, ठीक है। <coughs> अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित जिलों में से 2001 और 11 के दौरान कहाँ सर्वाधिक जनसंख्या की वृद्धि हुई थी? 10 की वृद्धि की बात की है, किशनगंज, अररिया, मधेपुरा या खगड़िया, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मधेपुरा, ठीक है ना। मधेपुरा में आपको सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई थी। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं।
बिहार में निम्नलिखित में से कौन सा शहर सिल्क वस्त्र उत्पादन का केंद्र है? मोतीपुर, बंजारी, भागलपुर या डालमिया नगर? ऑब्वियसली आपको पता है कि जो भागलपुर है वो सिल्क के लिए काफ़ी फेमस है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा सिल्क के लिए, ठीक है ना। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। निम्नलिखित स्थानों में से भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? मधेपुरा, जमालपुर, हरनौत या मोकामा, इनमें से कोई नहीं एक से अधिक। बिहार में यूँ तो उद्योग और धंधे बहुत कम है, लेकिन जो भी हैं छोटे मोटे उनका मुख्यालय कहाँ पर है, कहाँ पर कौन अवस्थित है, जैसे कि आपको रेलवे का पहिया छपरा में, तो इन सब चीज़ों को भी आपको याद रखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी मोकामा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा छपरा एवं गोपालगंज को जोड़ता है? तो एनएच की लंबाई तो हो ही गई, अब एनएच कौन कहाँ से गुजरता है, कौन सबसे लंबा एनएच है बिहार में, सबसे छोटा एनएच है, तो इसको भी आपको देखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी था, राष्ट्रीय राजमार्ग आपको 25 था, ठीक है ना, ऑप्शन सी इसका सही था। राष्ट्रीय राजमार्ग 25 जो है वो आपको जोड़ती है कहाँ से कहाँ तक, तो आपको सॉरी पचासी जो है, पचासी जो है आपको जोड़ती है छपरा गोपालगंज को जोड़ती है, ठीक है ना, ये इसका हो जाएगा। और देख लेते हैं प्रश्न। अब यहाँ पे हाँ एक और प्रश्न बचा हुआ है। निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? अठारह इकतीस बत्तीस, अठारह चौवालीस छियालीस, अठारह इक्यावन बावन या अठारह सौ पचपन छप्पन। संथाल विद्रोह सिद्धू कानू, चांद भैरव, अठारह सौ पचपन छप्पन, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी। तो इस प्रकार आपने टोटल एक सौ अड़सठ प्रश्नों का एक सेट देखा, ठीक है ना। अब सबसे बड़ा सवाल है कि इन अड़सठ, एक सौ अड़सठ प्रश्नों को आपको एक साथ लाने के लिए थोड़ी सी मेहनत लगी, ताकि आपके एक ही वीडियो में सारे बिहार रिलेटेड प्रश्न आपको आ, मिल जाएं। आप ये भी समझ लें कि आपको कौन से सेक्शन को पढ़ना है, कौन से स्टेट, इसमें जो स्टेट पोर्शन है वो तो आपको ऑब्वियसली पूछ देंगे, जो करंट सेक्शन है उसको करंट डाटा से मैच करके उसी सेक्शन को आपको कवर करना है। आर्थिक सर्वेक्षण, बजट, जनगणना, बिहार का भूगोल, ठीक है ना, और बिहार में उद्योग धंधे हैं, नदी, उसका उद्गम क्षेत्र, उसका मिलान स्थल, इन चीज़ों को आपको अच्छा कर लेना है। और राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार की भूमिका, आपका BiharSpecial आराम से complete हो जाएगा। आपने देखा कि एवरेज भी देखा कि लगभग आपको 24-25 के आसपास एवरेज क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो उसको आप आसानी से सॉल्व करने की स्थिति में होंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, और यदि आपको किसी क्वेश्चंस के उत्तर पर डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।